एवरीवन, आज हम बनाएँगे Vanilla muffins और विदाउट ओवन ये vanilla muffins बनी है कढ़ाई में और विदाउट एग है। ये बिल्कुल Eggless muffins हैं और आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट, कितनी ज़्यादा स्पॉन्जी है, अंदर से बिल्कुल अच्छे से ये पक चुकी हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं recipe. यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है और उसे एट मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पर प्री हीट होने को छोड़ देंगे। और इधर मैंने लिया है टू थर्ड कप कर्ड यानी 190 ग्राम और टू थर्ड कप शुगर यानी 165 ग्राम। यहाँ पर कर्ड आपको बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है, नॉर्मल कर्ड होना चाहिए और इन दोनों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर फिर मैंने इसमें ऐड किया वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और one third teaspoon baking soda और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से क्वांटिटी बिल्कुल आपको इसी तरह लेनी है जैसे मैं ले रही हूँ, तभी आपकी परफेक्ट फ्लफी सी muffins तैयार होंगी। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप ऑयल 125 ग्राम और ये वेजिटेबल ऑयल आपको लेना है, सरसों का तेल बिल्कुल ना ले, और वन टीस्पून वेनिला एसेंस और इनको भी हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल झागदार सा हमारा मिक्सचर तैयार हो रहा है। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम one and half cup plain flour यानी मैदा और इसको हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। ये अगर मेजर करें तो लगभग 200 ग्राम है आपका और एक साथ आपको बिल्कुल नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी तरह से लगभग चार से पांच बार में आपको इसे ऐड करना है और अच्छे से मिक्स करना है। ये प्रोसेस बहुत अच्छी muffins बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है, यानी कि अगर आपको बिल्कुल स्पॉन्जी सी अंदर बिल्कुल अच्छे से पकी हुई कढ़ाई में muffins चाहिए तो आपको ये प्रोसेस बहुत ही अच्छे से कंप्लीट करना है। मैदे को थोड़ा थोड़ा डालना है और मिक्स करना है। ये देखिए मैदा बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने हाफ कप मिल्क लिया है यानी 60 ml और इसे भी हम थोड़ा थोड़ा ही करके ऐड करेंगे। ये देखिए और बहुत ही स्मूथ सा सिल्की सा ये मिक्सचर हमारा तैयार हो जाएगा और इसी से हमारी muffins without egg बिल्कुल फ्लफी सी तैयार होंगी। ये देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। इस तरीके का आप मोल्ड ले लें और अगर ये ना हो तो आप ये कर सकते हैं कि कोई कटोरी छोटी ले लें या फिर आप ग्लास की तली में भी थोड़ा सा ये लिक्विड डालकर इसे बेक कर सकते हैं, वो भी muffins का शेप ले लेंगी। और इस तरह से आप सारे जो मोल्ड्स हैं उसमें ये ऐड कर दें। ये muffins ट्रे होती है, ये बहुत ईजिली ऑनलाइन आपको मिल जाएगी। लेकिन शुरुआत में आप घर की रखी चीज़ों से ही प्रैक्टिस करें और फिर जब आप परफेक्ट हो जाएं बेकिंग में तब टूल्स खरीदें।
ये देखिए, इसको टैप कर लेते हैं और प्री हीटेड कढ़ाई में हम इसे प्लेस कर देंगे। और ये थ्री फोर्थ कप ही आपको इसमें फिल करना है लिक्विड, उससे ज़्यादा बिल्कुल मत करें। और 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम इसे बेक कर लेंगे। एंड आफ्टर 20 मिनट्स ये muffins बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुकी हैं। अब इसको टेस्ट कर लेते हैं कि अंदर से पकी है कि नहीं। तो एक टूथपिक से हम इसे टेस्ट करेंगे। अगर टूथपिक हमारी ड्राई निकलती है तो यानी ये अच्छे से बेक हो चुकी है। ये देखिए बिल्कुल ड्राई है। अगर हल्के से चिपचिपी भी निकलती है तो इसे थोड़ी सी देर और बेक कर लेंगे, बट ये बिल्कुल अच्छे से बेक है। मैंने थ्री फोर्थ इसलिए कहा था इसे फिल करने को क्योंकि आप देख सकते हैं मोल्ड से काफी ऊपर आ गई हैं, तो इनको स्पेस चाहिए होता है, इसलिए आप पूरा ऊपर तक फिल मत करें लिक्विड, थोड़ा सा छोड़ दें ताकि इनको फूलने के लिए जगह मिले। और आप देख सकते हैं कितनी यमी सी muffins तैयार है। तो आप लोग भी घर पर बनाएं बहुत ही इजीली विदाउट ओवन और एंजॉय करें। recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक जरूर करें, कमेंट करें, शेयर।